से स्टार्ट करते हैं सबसे बेसिक फॉर्मूला आप सभी लोगों को पता होगा सम ओफ अब्जर्वेशन क्या होता है एवरेज इंटू में नंबर ओफ अब्जर्वेशन दिस दा फांडेशन ओफ कंप्लीट चैप्टर ठीक है यही हम हर कोश्चन में यूज करके सारे कोश् अंख्यां दे दे ते थे तीन 4 5 6 8 मुझसे QUE से थे वह इनका आवरेज बता दो क्या होगा तो इन babies roarने करूंगा मैं सब कर सम कर लूगा और सब का सम करोंगा तो साथ फांच बारा और च्पर ऑडनव दामियर Patrice यो गया 26 और मेरे पास कितनी वैल्यूज है एक दो तीन चार पांच पांच वैल्यूज है तो पांच से विभाजित कर दूँगा इसे तो मेरे पास आवरेज आएगा 5.2 ठीक है तो सम उफ अब्जरवेशन डिवाइड बै नंबर अब्जरवेशन होता है हमारा अगर मैं क्या करूं इन सभी वैल्य के अंदर कुछ फरक पड़े क्या यह पार्ट क्लियर हो गया अगर मैं आगे भड़ता हूं इसमें अब मेरे पास मल्टिपल वैल्यूज हो जाएं जैसे कि मैंने कहा मेरे पास एक किलास है जिसके अंदर 20 स्टुडेंट है जिनका एवरेज वेट कितना है 45 kg है और मेरे पास इस पांच स्टुडेंट है जिनका एवरेज वेट है 15 kg तो मुझे बताना है सभी स्टुडेंट का एवरेज वेट कितना होगा तो नमबर ऑफ टूडेंट मैं यहां पर लिखे और उनका एवरेज वेट यहां पर लिखना तो आप कहोगे सब सबसे पहले क्या करेंगे सभी सबस्क्राइब करेंगे तो इसे हम कहेंगे सम ऌफ प्जरवेशन डिवाइड बाइड पर देंगे मेरे पास 20 और 5 कि इससे विभाजित कर देंगे तो क्या यह मेरा फॉर्मला बन गया किसका इवरेज का यह सम हो गया ये numbers observation हो गया अगर में इसे formula की फॉर्म में लिखना चाहूं तो आपको होगे मेरे पास पहले ये इस इको एवन अवरेज मालेता हूं इसको एटु एवरेज मान लेता हूं इसे number of students को नवन माल लेता हूं यहां पर numbers होगा इसी चीज़ को करते हैं इसी हैं पर अगर मैं इसे और करता हूं आप देखो गे नीचे मेरे पास और 25 på ratio 25 या फिर अभी मैं क्या करता हूं 20 और 5 में से 5 क्यक्स को मन लेदा हूं ठीक है मैंने कहा यह मेरे पाखे का चार जमाइफ बस्त मेरे 5 टा ट क से पाउन्टisu में तो इसी जीज मे ones सकता हूं हमने क्या कुछन चोभी में पांच मीरे तो az अगर मेरे पास जो स्टुडेंट्स की संख्याती वह चार रेश्यों को होती क्या मेरे एवरेज पर कुछ भी फरक पड़ता नहीं आप कहते चार इंटू 45 प्लस चार एक इंटू में 15 डिवाइड़ बाइड़ बाइच यही मेरा वेटेड आवरेज का फोर्मुला यही लग तो मैं यह कह सकता हूं कि जब हम इरेज निकाल रहे तो स्टुडेंट्स में यहां तक सबको किलियर हो गया होगा सिंपल बेसिक एवरेज का हमने थोड़ा समझा अभी तो मैं बिल्कुल बेसिक से कर रहा हूं तो मैंने यहां पर सब्सक्राइब यहां निकाल सकते हैं अगर मेरे पास अर्थमैटिक आवरेज कैसे निकालते हैं अर्थमैटिक प्रोग्रेशन मरतब मेरे पास अर्णूररी हैं यहां फिर हैं मैंने कहा पहले नंबर दूसरा नंबर चार तीसर नंबर मेरे बास आ पीच में अगर सेम चल रहा है मेरा विभी नंबर में तो होते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की सिरीज यह मैंने कहा है यह मेरी हो कई एपी सिरीज यह कुछ फॉर्मॉला जो होते हैं जो शायद आपको पता होंगे जैसे अगर जो फर्स्ट होती है उसे मैं बोलता हूँ बिच में common difference ह में इसमें हमारे पास कुछ formula हो जोते हैं पी के पहले मां formulas लिखता हूं जैसे अगर अगर मैं बतानी हो तो होती है फर्स टर्म एको फर्स्ट टर्म एबन इसकोष टूए इन फेल प्लस यह वोता है मेरे पास एन माइनस बनेंटो में अगर मैं सम आफ एंट निकालता ओं तो यह वाली वैल्यू होती है मेरे पास एन अपॉन दू कि टुए प्लस एन माइनस वन दी या तो हम इसे ऐसे दिखते हैं वरना हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं एन अपॉन डू और यह हमारी क्या होति है यह हमारी होती यह थोड़ा सब करा रखा है तो आगे बढ़ते हैं अगर मैं अगर सम निकाल रहा हूं तो average क्या होगा आप को होगे सम डिवाइड़ बाइन नंबर ओब्जर्वेशन नंबर ओफ वैल्यू कितनी है एन है इस फॉर्मिले के अंदर तो यह मेरे पास हो जाएगा एन अपॉन टू और डिवाइड़ बाइन करेंगे और यह प्लस ए प्लस एन इसे सकता हूं तो मेरे पास वैल्यू के आएगी एन से एन कट जाएगा मेरे पास एवरेज आएगा फर्स टर्म प्लस लाश्ट ट्रम डिवाइड़ बाइड़ इस यहां पर देखो मेरे पास यह पूरी सिरीज रखी दिया अगर मुझसे पूछ लेता इनका एवरेज क्या होग अब खास बात क्या है एपी सिरीज के अगर आप पीछे पीछे चलते चले जाओं मैं क्या करता हूं यहां से एक टम छोड़ी और यहां से एक टम छोड़ी तो मेरे पास बचा 4 और 16 अगर यह दोनों टम्स हटा भी देते तब भी मेरे एवरेज में कुछ फ्रक नहीं पड़ हों घर तो भी मेरे पास 20 by 2 यह कितना जाएगा टेर आजएगा ऐसे में इन दोनों टम्स को भी छोड़ देता साथ और 15 भाग दो करता और अगर मैं इन दोनों terms को भी छोड़ दू तो जो middle term बचेगी मेरे पास ये भी क्या क्यलाएगा average क्यलाएगा arithmetic progression की series में जो middle term होती है वो भी हमारी average होती है क्या इतना part clear हो गया अगर series AP है तो middle term ये जावर average इसे हम arithmetic mean के नाम से भी जानते हैं अब यहां पर सिंगल एक time आई क्योंकि यह मेरे पास जो series इसमें number of terms कितनी थी number of terms 7 थी तो यह हमारी old series थी अगर मेरे पास even series होती तो हम क्या करते मालो मेरे पास values होती टू से इसी इस series को लेते हैं एक तीन एक चार साथ दस तेहरा 16 19 और हम आगे गये थे एक time और ले लेता हूं मैं 22 से मेरे पास आठ टम्स होती तो इन coverage क्या होता आप कहते सर इनका एवरेज होता एक प्लस 22 भाग दो फर्स टम प्लस लास्ट टम डिवाइड़ बाई टू यह तही हिस भाग दो साड़े तो अब हम क्या करेंगे क्योंकि जब मेरे पास इवरेज हो गई तो मिडल में क्या बचेंगी दो टम बचेंगी यह हो रही है तो इनका एवरेज निकालों कि तब कि दस प्लस 13 भाग दो यह हो जाएगा मेरे पास तेहिस भाग दो टेट इस 11.5 अच्छा क्या आप एक चीज़ उप्जब कर पा रहे हो यहां पर जो मिडल टम आ रही है क्योंकि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में जब भी मेरे पास सिरीज होगी जो हम एवरेज निकालते ह वही हमारा क्या होता है मीडियन बी होता है जो आप इस स्टेटिस्टिक्स में पढ़ते हो मिड्ल टम क्योंकि हां प्रोग्रेज अर्फमेटिक वह हमारा मीन है तो अगर एक्वल्स तू मीन होता है यह लेकर अगर याद रख लेना आगे जाके काम आ सकती हैं अगर मैं बात होता है n by 12 term plus n plus 1 by 12 स्रीं न प्लस्ट्वें टूए तम प्लस नस्त लिए टम घ्टी दिटेगा तो हमारे पास है अगा मीडियन के एकुछन हो चुके अब हैं अब मेरा ऑबरेज के लाएगा और अगर मैं बात करता हूं और बेरेज हो गी काव अगर मैं बात करता हूं सम फर्स्ट एन नेच्ट्रोल नंबर्स क्या होता है एन प्राकरतिक संख्याएं बतानी है तो यह वन से श्टार्ट होंगी वर्न टू-3-4 पॉजिटीव इंटीजर सारे के सारे वन से लेके और यह इंफिनिटी तक ठीक है अगर इंफिनिटी तक सिर अगर यह मेरे पास सम आया तो एवरेज के लिए नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है मेरे पास एन ही है तो इसका एवरेज होता है एन से विभाजित कर दूँगा यह आ जाएगा एन प्लस वन डिवाइडिट वाइडिट वाइटू अगर होल नंबर्स की बात करेंगे तो वह 0 से जाएगा मेरा अगर टर्म से तो कहां तक जाएगा चल्दी बताओ अगर अगर टर्म से तो मेरी यह सेंट टर्म को मैं यह एक होगी मेरी n-1 अगर मैं इसका sum करूँगा आप ध्यान से देखो अभी जब मैं n natural numbers का sum कर रहा था तो यह आ रहा था n into में n plus 1 divided by 2 अब यहां से करेंगे तो यहां से लेगे हां तक का sum देखो आप कितना आएगा मैं मा कह सकता हूँ कि 0 को अगर मैं eliminate कर दो तो मेरी एक से लेके n-1 तक terms आ रही है तो n को replace कर देंगे n-1 से तो sum आएगा मेरे पास n-1 और यहां पाएगा n-1 plus 1 divided by 2 तो यह वाली value 1 कट जाएगा मेरे पास बचेगा n-2 में n-1 divided by 2 यह तो आया मेरे पास sum अगर average इंका लोगा क्योंकि actually मैं तो total number of terms मेरे पास कितनी है n है n से विभाजित कर दूँगा तो यह आएगा n-1 divided by 2 यह हमारे n whole numbers का average होता है अगर मैं sum of first and even natural numbers की बात करूं तो हम कैसे चलेंगे यह अब नीचे का थोड़ा सम में मिटा रहा हूं इसमें 2 से गुना कर देंगे सम करने के लिए एन टम का सम यह था इसमें 2 से गुना करूंगा तो सम कितना आएगा क्या यह एन इंटू में प्लस वन आ जाएगा और अगर इसका average निकालूंगा तो number of terms तो मेरे पास एन ही है तो हम क्या करेंगे n से डिवाइड करेंगे तो यह हमारा एन नेच्वल नंबर्स का average आजाएगा ऐसे ही अगर मेरे पास फस्ट एन ओर नेच्वल नंबर्स हो तो वह कैसे चलेगा आपको होगे यह होगा 1 3 5 7 9 11 ऐसे चलता रहेगा यह फर्स्ट टम है यह मेरे पास सेक्ड टम है यह थर्ड टम है अगर आप पैटन को टू 1-1 यहाँ पर मैं 4 रखोंगा तो यह 4 2-1 है तो इसके अने टम होती है हमारे पास 2-1 यह याद रखने वरना एपी से आप निकाल सकते हो हमारे पास common difference दो का है फर्स्ट टम है बतानी है तो अने टम क्या होती है अन इक वेस्ट टू ए प्लस एन-1 डी अगर मैं बात कर जाके माइनस 1 बन जाएगा और यह बचेकर 2-1 तो अने टम क्या आएगी 2-1 अगर इसमें सम का फोर्मला लगा दो तो मेरे पास arithmetic progression में ही सम वाला फोर्मला लगा दोगे एसन क्या होता है एन अपॉन टू ए प्लस एन फर्स टम प्लस लाश्ट तो यह होगा वन प्लस टू एन माइनस वन वन से वन कर जाएगा तो मेरे पास बचेगा एन इंटू में तो यह वाली वैल्यू आएगी सम ओफ एन नैट्रूल नमबर डैट इस एन स्कुर एन स्कुर सम हुआ तो एवरेज कितना होगा एन से विभाजित करना पड़ेगा तो आएगा एन यह सारे फॉरूम लाज याद होने चाहिए टिप्स पे अब मां आगे बढ़ता हूं सब्सक्राइब करेंगे फिर उसके बाद आगे की कुश्चिन सोल्व करेंगे मजाने वाले क्लास में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको सबसे पहला कुश्चन कहता है हमारे पास एवरेज ओफ वट इस दी अवरेज ओफ दी नंबर फ्रॉम वन तो फिफ्टी विचर मल्टिपल्स ओफ टू और फाइव ठीक है एक से लेके पचास के बीस तक जितने भी नंबर्स हैं जो या तो टू से कटे या पांस से कटे उन अगर सारे एवन नंबर्स आघे और खिरू से कटैकर आगे मेरे पास बोर सिओं शोर्टचा से करें मेरे जो से कटने वाली संक्ख्याए उग अब मुझे पताना है 2 से कटे या 5 से कटे अगर 5 से कटने वाले नंबर देखने हैं तो आप कहोगे पहला नंबर तो मुझे दिखेगा 5 फिर जैसे ही दूसरे नंबर पर आउगा यह हो गया 5 15 25 35 और मेरे पास वैल्यो आएगी 45 ठीक है पांच टमस इधर थी पांच टमस मेरे पास इधर आगई टोटल नंबर ओफ टमस कितनी होगी मेरे पास 30 होगी मुझे इन सभी टमस का एवरेज बताना है कि क्या होगा 30 से सम करूंगा तो क्या आएगा मेरे पास क्या है टोटल का सम क्या होता है मेरे पास एंटू में एन फ्लस वन तो 25 इंटू में 25 प्लस एक कर देंगे तो मेरे पास क्या आजाएगा इन सभी 25 संख्याओं का सम आ जाएगा ठेक है कुन सा फोर्म ले लगाया मैंने ये वाला फोर्म ला लगा दिया अब मुझे इनका सम करना है या तो आप बेसिक से सम कर लो वरना आपको होगे क्या ये भी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की सिरीज बना रहा है पांच 15 25 35 45 10 10 का गया पर तो मिडल टम क्या होगी एवरेज होगी ये मिडल टम है अगर एवरेज 25 है तो सम कितना होगा पांच टम्स का पच्चिस एवरेज इंटू में नंबर ओफ टम्स तो क्या ये 125 आ जाएगा तो यहां पर मैं 25 इंटू 5 भी लिख सकता हूं ठीक है व भाग 6 अगर इससे सोल्व करेंगे तो 6 दूनी जाएगा मेरे पास 12 और यहां पर 35 बचेगा तो मेरे पास यह जाएगा 5 जा 30 फिर 5 बचेगा पॉइंट रगेगा 50 लगवग 8 टाइम 25.8 सम्थिंग मेरा कुछ इस कुश्चन का अंसर आएगा कौंसा ऑप्शन करेक्ट हो ज तो थी एवरेज ओ फॉस्ट एट प्राइम नबर तूदी ऐवरेज ओ फिर्टस टैन एवड ने इवरेज करें away इवरेज और एंवरीज को बताना है तो एवरेज क्या होगा फस्ट एवरेज Dadana है तो number of terms कितनी है मेरे पास 10 है even तो यह हो जाएगा 10 प्लस 11 फर्स्ट 8 प्राइम नंबर का सम करेंगे और divided by 8 करना पड़ेगा ठीक है तो मेरे पास यह 8 अगर ratio में इधर जाके multiply होगा मैं कहूंगा प्राइम नंबर्स के फर्स्ट 8 का सम रेशियो में ग्यारा इंटू में आठ अब जो भी मेरा यहां पाएगा क्योंकि हमें पता है प्राइम नंबर्स का सम करूंगा इंटीजर वैल्यू आएगी तो मैं यह कह सकता हूं जो भी मेरा अंसर होगा वह 11 और 8 डिनोमिनेटर में इ प्राइम नंबर्स का सम निकालना चाहूं एट का तो क्या आएगा मेरे पास पहला प्राइम नंबर्स फिर तीन फिर पांच फिर साथ फिर ग्यारा फिर तेहरा और फिर कितने हो गए तीन चार पांच से सतरा और उन्निस इन सब का सम कर लेंगे और हम क्या करेंगे यहां पर पुरा रिश्यट का लेंगे वह आप खुद कर सकते हो अंसर पता है तो मैं देख सकता हूं यहां यहां पर 11 कटा होगा तो सम अठास ही आना चाहिए तो मेरे सब्सक्राइब करेंगे तो फिफ्टीन एवन पॉटिटीव नंबर्स निकालूंगा तो बहुता है मेरे पास एन प्लस वन कितनी वैल्यू है तो यहां पर आएगा फिफ्टीन प्लस वन कोशन हो गया खतम 16 इंटू 10 बन सिटीक है सेकिंड में करने वाले वाले पुश्यंस नेक्ट कोश्यंपे चलते ह पुश्यं में कहता है मेरे पास अधिए वरेज ओफ एक्सप्रिंग फाइब टाइम्स एंडवाई अकरिंग सेवन टाइम्स इज दिस हमें बताने य की वैल्यू क्या होगी टिक है एक बार समझ लेते हैं फिर डाइरेक्ट करेंगे एक पांच बार आया फिर वाइज अकरि निकालना है तो वो दे रखा है हमें 37 तो सबसे पहले हम क्या करेंगे क्या मैं इनका सम निकाल सकता हूं आप कहोगे इन सभी वैल्यूज का सम करूँगा तो एक्स पांच बार जोड़ूगा तो यह 5 एक्स बनेगा अगर वाई को साथ बार जोड़ूगा तो इस 7 बाई कि कहता है एक्स एक्स एक्रिंग 7 टाइम्स अगर एक्स 7 बार करो और य अकर वाई पाँच बार तो उनका सम यही होगा और एवरेज की सम कितना हो जाईगा मेरे पास इनका एवरिज रखा अगर 35 तो यह 35 इन 2 में 12 हो जाएगा हमके बताना है य की वैल्यूगा तो सौल हो करना पड़ेगा तो यहां पर साथ से गुना कर सकता हूं और यहां पर पांच से गुना कर सकता हूं ठीक है तो यह भी 35 यह भी 35 माइनस करूंगा कट जाएगा यह किसके बराबर अब यहां पर दोनों जगा बार आया तो बारा को कॉमन ले लिया मेरे पास बचेगा सेंटिस इंटू में साथ माइनस पैंटिस इंटू में थोड़ा से शोट कर लेना कुर्शन को पूरे-पूरी कैल्कुलेशन करोगे तो कभी नहीं हो पाएगा टाइम यह कट गया मेरे पास आएगा दो अच्छा वाई की वैल्यू अब क्या आएगी हाँ अगर चार को दो से विभाजित करूंगा तो मेरे पास दो चीज बनती है तो दो आएगा साथ आए गा चार ऑप्षिन में में च्छेक करो दो और साथ और से नहीं हो पा रहा ह। पूरा कैलकुलेशन कर लो चोटी सी कैलकुलेशन भूर नाइन डिटल्सम लगा सकते हैं आपके उपर है वरना क घटाएंगे तो 175 यह आएगा 59 प्लस 25 यह जाएगा 84 84 को दो से भी भाजित करूँगा तो मेरे पास वाई की वैल्यू आ जाएगी कि नेक्स्ट कुश्चिन पर चलते हैं कि क्वेश्चन में कहता है एब्रेज ओफ इस्वेर सो फाइब कॉन्जुकुटिव और नेच्टरल नंबर से 233 वाट इस दी अवरेज ओप दी लार्जेश्ट नंबर एंड इसमॉलेश नंबर एक मेरे पास पांच कॉन्जुकुटिव ओड नेच्टरल नंबर से जिनके स्कुवायर्स का अगर मैं एवरेज निकालता हूं तो मेरे पास वैल्यू आती है 233 हमें बताना है एवरेज क्या होगा लार्जेश्ट नंबर का कुश्चन देखा पढ़ा और अंसर मार्क कर दिया 15 कुश्चन होगया खत्म कैसे करा अब यह अच्छ चीज बता हूं मुझे अगर मेरे पास पांच नंबर है मैंने कहा मेरे पास पांच नंबर दे रखें हैं पांच अभी स्कुएर भूल जो पांच नंबर है उनका अबरेज है 15 तो आप कहोगे सर कॉंजुक्यूटिव नंबर का मतलब तो यह यह कि एपी सिक्वेंस कि वह थी 15 यह वाली तांब मेरे पास 13 यह वाली तंब 11 यह वाले तंब 17 के लिए अगरिस प्याइर की जगा मेरे पास नर्मल टम सो थी तो मैं डायरेक्ली कह देता भाईया कि पांच तरंस का अगर आवरेज रहा है तो मैं यह करते बीडल्ल यह वाली साइटम्स मुझे ए सबसे हैं आप को इसके पास एक तो मेरे पास 15 स्कुएर बनता है जो कि इस से थोड़ा सा चोटा है जो होता है 225 और इससे अगला अगर मैं 16 का स्कुएर लेता हूं तो मेरे पास वैल्यू आती है 256 तो कहीं ना कहीं इनके बीच में पढ़ रहा है चांसिस है जो मेरी मिडल वै है maximum चांसिस है की बंधरा हुआ कई 100 परसेंट गारेंटी नहीं दे रहा है यहां थोड़ी बहुत चेरी बंजल सकती है क्योंकि यहां पर पांच वैल्यू में जनरली मिडल वैल्यू जिसके आवरेज के पास संख्या जादा होती है यह वाली वैल्यू अगर मेरे पास संख् तो फिर यह चीज्ठ काम नहीं करती इसमें हमारा फोड़ा आगे चला चाहता है 15 की जगा यह वाली वैल्यू क्या होती वह मिडल वैल्यू का सपस नहीं होती चांसिस है मेरे पास स rif रहा होगा वह मेरे पास रहा होगा तो सम कितना आएगा इनकाला नहीं है अगर मिन्से कालना तो पूरा निकालने बैट होगे तो बहुत रंबा चला रहागा फिर कॉश्चन टाइम ली नहीं हो पाएगा अब वैरिफाई कैसे करेंगे देखो आप इसके लिए आगरो डिजिटल समका इस्तबाल कर सकते हो यूनिट दोगा दे सकता है इसे हैं सब्सक्राइब आ रहा है यहाँ पर मैं करूंगा एक और एक दो का स्क्वाइर चार आएगा यह तीन और चारकर सोला-शोला का डीटल सम और एक और छे या आएगा साथ पांच और एक छे चे का स्कॉयर च्छतिस च्छतिस का डिजिटल सम करूगा च्छे और दिन नो होता है तो हम इसे जीरो भी लिख सकते हैं अगर मैं आगे वड़ता हूं साथ और एक आठ आठ का स्कॉयर करूगा तो मेरे पास वैल्यू आएगी च्छे और चार दस तो यह मेरे पास बचेगा डिटल सम वन और जिरो नो और एक दस करूगा नो होता है तुम्हाँ ले इलिमिनेटी कर देते हैं तो यह मेरे पास वन प्लस जीरो का स्कॉयर या आएगा अगर सब कर डिटल सम निकालूँगा साथ चार ग्यारा ग्यारा प् चारिस चारोड़ी पर चार और रख चार प्लस जीरो चार तो सही है भी जो हमने मानाय वैल्कुल ठीक है तो तो मेरी सबसे च्छोटी वैल्यूथ यह होगी लास्ट वाली वैल्यूथ 19 होगी इनका अवरेज क्या होगा पंद्रा ही तो होगा नाश्ट अर लाक फश्ट रम और लाश्टम का एवरेज तो मिडल वैल्यू यह उठी है हमारी अगर एपी सिरीज है तो यह 15 है 15 ही मेरा अंसार है तो अगर चार-फांश तर्म्स की यह इतनी है बहुत ज्यादा बड़ी जिल्ज होगी तो उसमें गया पाजाएगा फिर चीज हो जाएगए चिछे जितनी चोटी जोगी तीन की सिरीज है तो बड़ा साम हो जाता हमारे लिए वह बिल्कुल क्लोज रह जाता मालो अगर मैं त तो यहां पर डारेक्टली हमने देखा कि यह 15 के स्कुएर के आसपास था तो मेरी जो एवरेज वैल्यू रही होगी तो उसके एवरेज वैल्यू रही होगी अब इन दोनों का आवरेज ही तो निकाल रहे थे हम पूरे सिक्वेंस का आवरेज तो अंसर आगया ठीक है तो करना है बेसिक से करको तो बहुत लंबा खिट जाएगा अब कंसेप्ट को समझते हैं मजा आने वाला इस कंसेप्ट में बहुत ज्यादा एक बार समझ आ गया तो आप क्या करोगे एक एक करके सभी वैल्यू का सम करोगे और डिवाइडेट में नंबर वैल्यू से डिवाइड कर दोगे तो आपके पास क्या जाएगा मैं वही कर रहा हूं ओब ह्या जैसे करते बाई हो वैसे करता हूँ बस मैं क्या कर रहा हूं ज Yep चिस्क्ति सेवन को सिट्ग सेवन हों क्या में यहाँ सकता हूं और सेवन्टिए को 60 लिग सकता हूं और क्या है है यहाँ पे मैं दूंप सकता हूं और क्या मैं यहाँ पे 61 को 60 प्लस बन लिख सकता हूं कोई दिक्कत नहीं आवरेज निकालना है तो किसे डिवाइड़ करेंगें कितनी वैल्यू यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ से विभाजित करते हैं ठीक है इस ती मेरा कितनी बार आया होगा क्योंकि हर वैल्यू को मैं सिस्टी से कंपेर करते हुए लिखते जा रहूं कि आठ बार आया होगा तो मैं 60 को यह लिख सकता हूं 60 करने का मतलब यही है प्लस अब यह जो ब्रैक यह एक्स्ट्र वैल्यूस तीन सब का अड़ कर देंगे चार प्लस छे प्लस साथ प्लस आठ प्लस दस प्लस जीरो प्लस टू प्लस वन यह होगा और अब मैं से डिवाइड करूंगा आर्ट से तो क्या यही मेरा एवरेज है सम करना चाहो तो सम कर लेते हैं चलो दस पच्चेस पैंतिस और तीन अड़िस यह आया अड़िस भाग आठ इसे सोल्व कर लेंगे तो यह मेरे पास आ जाएगा उननिस भाग चार और उननिस भाग चार क्या होता है मेरे पास यह होगा 4.75 तो आंसर आएगा 64.7 अब मैंने इसे कर लेता है आपने इतनी बड़ी कहानिया लिग दी यही हमारा कंसेप्ट है डिविशन का बस यह समझा आगे डिविशन समझा जाएगा अब हमने देखो क्या करा इस जो 60 को क्या बोलते हैं हम जो यह 60 था इसे मैंने बोला एज्वीमड मीन क्या होता है तो आपरेज होता है ब्लिव मेंने इसे बोल दी अपनी मर्थी से टीक है जो यह मेरे पास था यह 65 वेल्यू को मैंने देखा कितने का गैप है चार, छे, साथ, आठ, जी, दस, जीरो, दो, और एक, इन सभी values को मैंने बोला deviations, जो मेरा assumed mean है, उससे इनकी deviation कितनी है, या फिर आप assumed deviation भी से बोल सकते हो, क्योंकि assumption पर हम काम कर रहे हैं, ठीक है, और फिर मैंने क्या करा, number of values कितनी थी, मेरे पास 8 थी, तो मैंने assumed mean में, अग sum of the deviations, divided by, number of values मेरे पास कितनी है, क्या मेरे पास same answer आएगा, ये मेरा क्या है, assumed mean, मैंने कहा ये assumed sum of the deviations है, और ये मेरे पास क्या है number of values, क्या ये मेरा average देरा है, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, ये मेरा average हो जाएगा, अब यहाँ पे assumed mean को मैं कुछ भी मान सकता हूँ, मेरे मेरे पास अगर यह freedom है मेरे पास तो इस question का एवरेज में कुछी सेक्ट में निकाल सकता हूं अभी तो मैंने average को क्या माना था 60 माना था 60 की जगए कुछ और मान लूँ गया मैं अब धिहान से समझेंगे मैं मैंने average को 60 मान के करा अब मैं इसी question को दुबारे solve करता हूं यहां पर इन ही values को लिखता हूं मैं 64 है 66 है या फिर उपर ही करता हूं तो आपको दिक्कत आएगी मैं यहां पर मिटाता नहीं मैं एज्जूम्ड मीन को यहां पर मान लेता हूं 65 ठीक है अभी 60 माना था 65 तो मेरा answer क्या होगा जो average होगा वह होगा 65 प्लस एज्जूम्ड इसे हम बोलते हैं एक नाम से हम डिनोट कर सकते हैं तो मेरे पास वैल्यू गाएग अभी क्यक्ति मैंने देखा सारी संख्यां मेरे 65 के आसपास है एक तो मेरे पास यहां पर क्या आईगा यहां अपर क्या आएगा क्या इसाट मेंस होगए आया जो मेरे geldi मीन माना तो मेरे पास माइनस वान आया स्था मैंने किया up 25 को घटाया तो मेरे पास आया यह फ्लस वॉइन तो मैंद आउरист की और सल्गी सब्सक्राइब ऑगर में पास की सारे की सारी तो बलस फाइब टैन मिलस 5 प्लस 5 बचेगा प्लस फाइव में अब तीन और चार साथ को घटाया तो क्या मेरे पास डेविएशन माइनस टू का बचा सम ऑफ डेविएशन जो मेरे पास आया वह आया माइनस टू और अगर मैं बात करूँ नंबर वेलिट तो मेरे पास अब भी आठा काट दूँगा तो एक भाग चार यह माइनस का 0.25 अगर मैं इसे सोल्व कर लूँ तो यह वैल्यू बन जाएगी मेरे पास 64.75 यह तो हमारे पास यहां पर एक फ्रीडम मिल गई हमें कि हम एवरेज को अपनी मर्जी से कुछ भी मान सकते हैं हम उसे क्या मान सकते हैं 65 मान सकते हैं 60 मान सकते हैं और उसे करते हैं आपने कुछ्षिन को सोल्व कर सकते हैं अब एक चोटा सा कुषिन और देता हूं उसके पास पूछ संख्याएं मेरे पास 5 संख्याएं हैं जिनका ओसत हैं 123 और मेरे पास 7 संख्याएं हैं जिनका ओसत हम मान लेते हैं यहां पर हमारे पास है 100 से 24 हमें बताना है इसका Net Average कि यह हमें बता एको क्या मंख़ेंगा यहां पर लगा सकता हो आप को गए एवरेज क्या होता है मेरा एजूम्ड मीन प्लस कि एजूम्ड मीन ओफ़ीड ग्या मालें अब मेच जोटे वाली को माल लेता हु एक सो तेस को गटाऊंगा तो वैल्य जीरो बचेगी 124 में एक सो तेस को गटाऊंगा तो प्लस वन सम ऑफ दी डेविशन कितना निकल लकायागा जल्दी बताओ कितनी बार फांच सम लिख सकता है और यहाँ पर मेरे पास वन का डेविशन से कितनी बार आया होगा तो टोल टेविशन साथ इंटू एक यह हो जाएगा मेरे पस साथ बैर पास इसे सोल्व करूंगा तो मेरे पास अंसर आएगा 123 प्लस सेवन बाइट 1270 बनेगा अप्रोक्सिमेटली 0.6 लिख सकता हूं क्या मेरा अंसर 123.6 अब यह समझाने में इतनी कहानिया लिखी गई है अगर मैं दूसरा कोजिशन करता हूं तो सेकिंड्स में बताब 10 से 5 सेकिंड मे अंसर आजाता हमें पूरा मल्टिप्लाइ करके फिर डिवाइड करके अंसर निकालने की जुरुआत नहीं पड़ती जैसे कि मैं एक और वेल्यू जेता हूं आपको ठीक है अभी कर रहे हैं तो चलू कोई बात नहीं कितना भी लंबा चेशन कीचे कंसेप्ट्स आपके सारी मेरे पास क्या है मेरे पास 13 संख्या है मेरे पास 15 संख्या है मेरे पास से 17 संख्या है ठीक है 13 संख्या हों का एवरेज है 446 15 संख्या हों का एवरेज है 442 और मेरे पास यहां पर 17 संख्या है उनका एवरेज है 409 मुझे क्या बताना है यह नंबर उफ वैल्यू है यह इनका बिएसिक से करेंगे तो हुद लंबा है डेविएशन यूज़ करेंगे मेरे पास 146 चारसो ब्यालिट से आप किसी भी वैल्यू को अपने माल सकते हूं एगविन मालेता हूं और यह वाली वैल्यू मेरी कितनी कम है क्या यह चतीन ज्यादा है तो तीन का डेविएशन हुआ तो सम ओफ डेवेशन करेंगे तो तेहरा इंटू में 0 है कि हाँ पर मेरे पास 15 इंटू में माइनस 4 है और अगर मैं इहाँ पर आगे सोल करूँ आँ सतरा इंटू में प्लस 3 है डिवाइट बाइ मेरे पास नंबर ओफ वैल्यूज की सम कितना हो जागा इनका 13 15 17 वैल्यूज है तो आपको पता है कि हापे 13 और 17 गरेंगे 30 15 15 तो यह मेरा एजूम्ड मीन ओफ दी डिविशन आएगा यह एजूम्ड मीन है एवरेज निकल अंसर क्या आएगा ख़ता 446 90 को अगर 40 से काटता मैं तो लगभग कितना जाता मेरे पास यह जाता पढ़ते पढ़ते अंसर आ जाते हैं इस तरह के वैल्यूज में और उसके बाद अपना अंसर दे रहे होगी यह तीन स्टैप लिखने होंगे अगर यह कुश्चन आया है अब मेरे पास क्याता है कि लास में 90 स्टूडेंट्स हैं जिसमें 60 परसेंट गल्स हैं और बचे वे जाहें तो अगर बात करता हूं सिस्टी परषेंट क्या नगरें तो मैं कहा सकता हूं गल्स अगर तीन है तो बोईज कितने होंगे क्योंकि पांच में से तीन घटा दूँगा तो बचेंगे रेशियो अगर मैं अगर मैं अगर मैं अगर मैं अगर मैं पूरी क्लास का 63 मानूं मैं मान लेता हूं 63 तो मेरा अंसर होगा 63 प्लस डिवाइशन का सम डिवाइड़ेड़ नंबर वैल्यू हैं कितनी पांच कि यहां पर डेवीशन जीरू को आएगा यहां पर डेविशन प्लस सेवन का अएगा 2 इंटु जीरू तो जीरू आएगा लिखने की जुरबत ऊंगा तो यह वैल्यू आजागी 21 को पांच से विभाजित करूगा तो वैल्यू कितनी आएगी 4.2 4.2 मैं करूँगा 67 अगर मेरे पास boys का average जितना है girls का average जितना है तो जो average value होगी इनके बीच में कहीं रहेगी तो 63 से छोटी value नहीं हो सकती यह वाला option वैसे कर दोएगा अब हमारे पास क्या होता है आप एक concept और सीको साथ के साथ 70 है मेरे पास 63 है तो इसकी middle value क्या होगी इसकी middle value होगी मेरे पास 70 और 63 की 7 है बीच में gap 7 को 2 से विभाजित करूँगा तो आएगा 3.5 या तो इसमें 3.5 को घटा देंगे या इसमें 3.5 को भड़ा देंगे तो इनकी middle value मेरे पास जो निकल के आएगी वह वाली value आएगी मेरे पास 66.5 अब हमार जहां लोग जàyहां होगे मेरा एगरी उस उस साइड मोज़ करेगा करेगा यह नहीं करेगा जहां ज्यादा होगे मेरा एडरेज भूG再ज ज्भाव् और एकंश्य apprenti में चैक कर लेता तो कौन सा option जा रहा है और एक यह वाला option दोनों उसे अंसर हो में थोड़ा करना पड़ता है कि कॉंसा क्रेक्ट होगा हमारा चब जाएगा यह बस एक देखने का नजरिया बताया मैं कि जहां वेल्यू चाद होंगे अबरेज मेरा उस साइड मूफ करना चला जाएगा जैसे कि हमारे पास बाला होता है मैंने पिवोट बनाए यहां पर ज्यादा रख द नाइश्यु कि जो एक्जाम में ज्युरूर और अर्बरेज मार्ट्स है वह कितने है। और 63 तो कैसे करेंगे आपको होगे यह नंबर ओफ स्टुडेंट्स है तो टोटल स्टुडेंट्स किसने होगे मेरे पास ग्यार रिश्यों ठीक है एवरेज बताना है तो 65 और 63 के बीच में रहेगा इन दोनों में से मेरा अंसर होगा अब इसमें इन दोनों की मिडल वैल्यू क्या होगी 64 होगी अर्बन श्टुडेंट्स मेरे पास जाद है तो एवरेज 63 और 64 के बीच मेरा आएगा अंसर आएगा मेरा 63 तो साथ तीन खतम ना भी मैंने डेवेशन ना कुछ लगाया मैंने कहा कि डैरेक्टली हम सोल्व करेंगे मैंने इन दोनों की मिडल वैल्यू निकाली फिर मैंने देका स्टुडेंट्स किस तरफ जादा है अर्बन की तरफ जादा है तो मेरा जो एवरेज होगा 63 और 64 के बीच में होगा यह मेरा इस कुश्चिन का अंसर आगया खतम होगा बेसिक तो लगबग अप्रॉक्सिमेटली थ्री कह सकते हो वैल्यू कितनी आएगी मेरे पास 63.73 कुछ है अगे बढ़ते हैं प्रसेंटेज में थे मांस मैं डिरेक्ट लिखा था ना प्रसेंटेज कर लिए ना बात कुश्चिन में कहता है मेरे पास एवरेज औस एट कुंजूगि थ्री नंबर्स थर्टी सिक्स एंड फिप्टी थ्री ठीक है थोड़ी स्टेट्मेंट यॉन्होंने कन्फीजिंग सी बनाई भी है बड़े धियान से समझेंगे इस पॉश्चन को पहले तो आठ कॉंजुगिटिव इवन नंबर्स अगर एसेंडिंग ओडर में मैं लिख द होता है किया मेरी मेरी मिडल वेल्य होती है यही समझाया मैं अगर मेरे पास इनका बीच में कितने का है तो मैं तो मैं कहूंगा जो यह वाली value होगी, इस से 1 कम होगी और यह वाली value एक जादा होगी यह वाली value मेरे पास कितनी होगी 16 होगी और यह वाली value मेरे पास कितनी होगी 18 होगी, क्यों? इन दोनों का average निकालो 16-18 तो भी सुस्तरा हैगा न भीया तो हमने कि अगर यह middle value और इनका एवरेज था तो इन दोनों का एवरेज मेरे पास 17 था तो मैंने का इनके बीच में gap दो का है तो मेरे पास value गयेगी अगर मैं इसे मान लेता चलो ए मान लेता इस वाली टम को अगर basic से देखें यह मान लेता यह वाली टम को मैं मानता ए जोगी संख्या होगी तो यहां पर एक और यहां पर एक अगर मैं कहुंगा यह एक कम होगा यह ज्यादा होगा तो मेरे पास यह वाली निकल गई आगे भढ़ेंगे दो तो यह वाली संख्या होगी ये वाली संख्य होगे 22 हमसे पूछा एवरेज बता दो लाश्ट के तीन नंबर और 36 और 53 तो लाश्ट के तीन नंबर है 22 चो सुरी 22 24 और उसके बाद 36 और 53 इनका इवरेज बताना तो कितनी संख्या हो गई पांच संख्या ही हो गई और डिवाइड़ वाइड़ फाइब कर देंगे अंसर आ गया है क्या बना सम देखो बीज बाइस और चोबिस तो बन गया चाहसट चाहसट में यह जोड़ूंगा में तो यह बन गी 102 और 153 एक सो पच्पन कि अंसर आगया कि इस कुश्चन होगा है कि आगे बड़तें कि कि अ कि कि अ कि क्या दे रख्था है हमारे पास कि सम्चिल्डरन इनना कैम कुछ चिल्डरन से एक कैम के अंदर जिनका एवरेज वेट है जिनका एवरेज वेट 43.2 केज है कैम को लीब करके चले जाते हैं जो एवरेज वेट है चिल्डरन का इन बहुत दोनों के इसके अंदर हमारा एकवल रहता है तो हमें बताना है हाउ मैनी चिल्डरन आर देर इंदी केंप इनीशली मेरे पास केंप के अंदर कितने बच्चे रहे हूंगे अगर मैं स्टार्ट करता हूं इसा ध्यान से समझेंगे बहुत अच्छा कोशन काफी लोग बोल रहा थे कोशन नहीं कलता है ठीक है को स्टेट्मेंट ही समझनी आ ये यह थिए यह फिर आसा हो पांच चिल्डरन टो जो लो हैं उनका वेट आ गया इतना कहता है या तो ऐसा हो कि पांच लोग जिनका एवरेजवेट 36 वो जोईन कर लें या फिर ऐसा हो पांच चिल्डरन जिनका एवरेजवेट 43.2 केजी है वो च्छोड़के चले जाएं तो अगर मैं बात करता हूं यहां पर मेरे पास नंबर स्टुएंट्स को एन माना है टोटल अगर मैं एवरेजवेट के बात करूं यहां पर एवरेज कितना होगा पहले मेरे पास एन लोग थे अंदर और यहां पर क्या हो गया पांच लोगों ने और जोईन करा तो नंबर ओफ स्टुएंट्स के अंदर कितने हो जाएंगे एन प्लस फाइव हो जाएंगे तो सम से म इतने लोग बचे हैं उनका टोटल वेट इतना है यह दोनों एवरेज मुझे बराबर दे रखे हैं क्या एक्वेशन बन गई मेरे पास अब मुझे सोल्व करके यह बताना है कि भीया एन की वैल्यू बता दो कि एन की वैल्यू क्या है number of students कितने थे camp के अंदर initially बच्चे कि करता हूं यह एन इंटू 40 यह 40 लिख सकता हूं प्लस 5 इंटू 36 करूंगा तो यह बन जाएगा 180 ऐसे डिवाइटेट बाई मेरे पास 40 है और यहां पर अगर मैं माइनस का साइन लगा दू तो यह वाली वैल्यू हो जाएगी 5 इंटू 43.2 तो 5 से मल्टिप्लाय करना है तो म होगा तो यह वैल्यू हो जाएगी 216 कि यह आएगा एंट प्लस 5 डिवाइड़ बाई एंट माइनस 5 अभी क्रोस मंटिप्लाय करूंगा ग्वाद्रेटिक इक्विशन बढ़ेगी फालतों मैं लंब चोड़ा काम फैल लेगा इससे वडिया है कॉम्पोनेंट से समझाता हूं मेरे पास एक नंबर है तीन भाग पांच और एक नंबर है नो भाग पंथरा या दोनों नंबर सेम है बिल्कुल सेम है अब मैं क्या करता हूं यहां पर कर लेते तो जादा सही रहता चलो कोई दिक्कत निया इस ऐसी रखते हैं अब मैं क्या करूं यहां पर डिविडेंट ऑपरेशन का मतलब क्या होता है कि मैं इस वाली वैल्यू में से नुम्रेटर में से डिनुम्रेटर को घटा दू नीचे वाली साइट नुम्रेटर को माइनस दो और यहां पर रिजल्ट आएगा मेरे पास 9 भाग माइनस का 6 इसे मैं काट दूंगा 3 से तो यह बचागा 3 भाग माइनस दो क्या रिजल्ट अब भी सेम है इसी ओपरेशन को हम बोलते हैं डिविडेंट ओपरेशन तो हम क्या करेंगे नुम्रेटर को है कि मेरे पास 396 अगर इधर लगाऊंगा तो नुम्रेटर एड़ेट इस एन प्लस फाइव है डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा एन प्लस फाइव में से न माइनस फाइव को घटाया तो यह बचेगा 10 अब इस कुश्यन को आगे सोल्व कर लेते हैं क्रोस मिल्टिप्लाइ करते हैं 10 इंटू 40 अन तो यह 400 अन बनेगा यहां पर मेरे पास 1800 बनेगा यह किसके बराबर होगा 396 अन लिख रहा हूं बरना आप एक्जाम में मन मन में करना है एक अलिक्टेशन प्लस इसे अगर मैं 5 से गुना करूंगा तो अगेन मैं आधर से डिवाइड कर सकता हूं त उसे डिवाइड और एक जिलो लगा दूँगा तो यह आएगा मेरे पास 198 तो वन नाइट जिलो बनेगा 396 अन को यहां पर घटाया तो मेरे पास और यह वाली वैल्यू यहां पर घटाया हूंगा तो 180 और एंड की वैल्यू आगई 45 कोश्चिन होगे मेरा फट्रू क्लियर तो यह हमारी बेसिक कैलकुलेशन से हुआ हमने बेसिक से कराई से सोल आप इसके अंदर वैल्यू पूटिंग मैथड लागा के ट्राय करना चाहते हो तो आप कर सकते हो चारो आपके पास खुले हैं लेकिन मैं रेक्मेंड करूंगा कि आप बेसिक से रहें तो भी कोई प्र को चाहता है कि आपके कंसेप्स क्लियर है नहीं यह पता हो नेक्स्ट कोश्चन पर चलते हैं को कुश्चन में कहता है मेरे पास जो एवरेज स्कूर है न फॉर्टी स्टुटेंट्स का एक क्लास में वह है 45 बाद में यह पाया गया कि एट टू प्लेस दो जगाओ पे 25 को ग अगर मेरे पास चालीस टुटेंट है उनका एवरेज था 45 तो सम कितना होगा आप को? है एक मेरा इंकरेक्ट सम करेक्ट सम की बात करऊं निकालते हैं यहां तो हमें क्या करना पड़ेगा बाद में यह पाया गया कि दो जगाओ पे 25 को अमने 35 रीट कर लिया था तो यहां क्या है कि एक जगा पे मैंने क्या करा अगर थो कर से कर लिया तो जो जो सम होना चींगे वह कितने आएगी इसे निकालता हूं यहाँ तो मैं इसे चालीस इंटू में पैंतालीस तो इसे सोल कर लेंगे तो 20 माइनस से ही मेरे पास बज़े का माइनस चोड़ा अब मुझे क्या बताना है क्रेक्ट एवरेज बताना है तो टूटल नंबर स्टुएंट्स तो चालीस से विभाजित करना पड़ेगा तो अंसर कितना आएगा मेरा चालीस से चालीस कर जाएगा इसे सोल करके आप अंसर बता सकते हो कुमसे अंसर है कुशन हो जाएगा खतम इसे काटूंगा यहां पर दो से कटा साथ भाग 20 और यह वाली वैल्यू हो जाएगी पॉइंट 3535 घटा हुआँगा तो 44.65 यह अंसर आएगा ठीक अब छोटी छो सम में आपको यह दिख गया कि 20 यहां पर कम होगा और 6 भड़ेगा तो मेरे पास टोटल सम में वो 14 से डिक्रीज होने वाला है ठीक है 14 से डिक्रीज होगा टोटल सम तो एवरेज में टोटल नंबर ऑफ स्टुटेंट्स कितने है 40 तो यह चोधा क्या होगा 40 से कितना कम किया जाएगा आपको होगे चोधा भाग 40 और यह वाली वैल्यों होएगी मेरे पास माइनस 3.5 तो हर एक स्टुडेंट से मिझे साथ माइनस 3 0.35 मुझे क्या लेना वापिस लेना है तो पहले एवरेज कितना था मेरा 45 था तो जो जाएगा वह जाएगा माइनस 3.0.35 यह आएग जैसे यहां पर 40 का एवरेज 45 था तो मैंने सभी संख्या होगो क्या मान लिया 45 45 मान लिया अब मेरे पास जो टोटल सम है वो चोधाम कम हो गया तो मैं कहूंगो हर एक वैल्यू मेरी कितनी होगी साढ़े तीन सा जीरो पैंट थीफाइगी तो नया एवरेज कितना आ एवरेज असान चैप्टर नहीं है बेसिक से अगर होगे तो वही एक लाइन है ठीक है सब्सक्राइब करते रहेगा खोई रोक नहीं सब्सक्राइब करना था थोड़ी महनत लगेगी चलते हैं अब इसी को बिल्कुछ जो अभी तरीका बता है वही करेंगे कोश्यन में कहत है कि अगर वो क्या कर लेता 27 में जाधा वे आता 10नहंबर नंबर हिस्ति में जाधा ले आता तो जो उसका इवरेज हो जाता वह जाता वो जाता उसका 72.6 तो हमें बताना है कितने पेपर थे एक्जामिनेशन ने तो कैसे करेंगे बेसिक से अगर हम देखते हैं तो मैं कहूंगा तो सम बनेगा इतना अगर कुछ सब्जेक्ट्स में इतने नंबर भढ़ जाते जैसे कि मैंने कहा कि 27 नंबर में बढ़ जाते दस नंबर साइस में बढ़ जाते और अठारा नंबर मेरे इस्ट्री में बढ़ जाते तो नया सम मेरा इतना होता नया एवरेज दे रखा है 72.6 त यह हो गया बेसिक सोल करके हम यहां से एन की वैल्यू निकाल लेंगे आप कहोगे यहां पर एन को कॉमन ले लेता हूं मेरे पास बचेगा यहां पर में से हमने 67.6 को घटाया तो बचेगा पांच और यहां पर वैल्यू कितने आएगी 27 जमा 10 37 और अठारा को जोड़ेंगे तो यह वैल्यू बनेगी 55 और एन की वैल्यू हो गई मेरे पास 11 कॉश्चन हो गया पता लिए तो यह डैरेक्टली हो गया यहां पर हम ऐसे कर सकते हैं वरन आप देख सकते हैं अगर मैं ओरली सोचता है से थोड़ा सा तो मैं कहता है मेरे पास जो मार्क बढ़े हैं तो इन टीनों करा तो मैंने से बढ़ गया हिसकी वाज़े से मेरे अवरेज इसक्वेडिय कितने से बढ़ गया आप कोग ऑगया पांच है तो तौ्टल वैल्य होगा तो 5 x n किसके बराबर होगा 55 के बराबर होगा पर एन के वेल्जू कितनी हो जाएगे ग्यारा कि डारेक्टली आप यह स्टेब भी कर सकते थे ठेंट इस नथिंग बट डेविएशन अब नेक्स्ट कोश्चन हमारे पास कहता है उनकी मंतली सेलरी दे रखिया हमें इतनी टू ओफिसर्स हैं उन्हें इतनी सेलरी मिल रही है बाकी के आठ सूपरवाइजर हैं उन्हें इतनी सेलरी मिल रही है हमें बताना है एवरीज सेलरी रिमेनिंग प्रूइज की क्या होगी बेसिक से कर सकते हैं सब्सक्राइशन को एकवल करके आप कहोगे साथ इंप्लोईज की एवरेज सेलरी है 29900 और अगर मैं बात करता हूं यहां पर दो सरे उनकी एवरेज सेलरी नब्बह जार है तो सम कितना हो जाएगा इतना आठ सुपरवाईजर है एवरेज सेलरी है इतनी तो यह हो जाएगा आठ इंटो में 65,000 और अगर मैं बात करता हूं बचेवे इंप्लोईज कितने होंगे साथ इंप्लोईज थे दो हो गए आठ हो गए 10 इंप्लोईज हो चुके हैं तो साथ में से 10 कटाऊंगा 50 इंप् पुरा खुश का पुरा बेसिक से सोल्व करें अच्छा हम क्या कर सकते हैं इस्कृश्चिन में दीख को 50 तो सब जगभ तो पचास से काचु है यहां पर 20 करट टी दो से म्ल्टिप्लाइक कर दिया यहां पर 20 करी और 25 कर दिया कोई दिख Mick कर दया कोई दिख्कत यह तक नही 60 into में 220 होगा 120 को इसमें गुणा करना पड़ेगा यह value होगी मेरे पास 2 into 2 4 4 into 9 36 36 यह वाली value होगी 65 into मैं 8 से गुणा करनी है और फिर 2 से 8 दूनी 16 को 65 से गुणा कर दूँ 65 को अगर मैं 2 से गुणा करता तो value आती 130 130 मतब 13 13 को 8 से करूँगा तो 104 तो मेरे पास यहां पर 104 तो यह आएगा और एक जीरो और बनेगी और एक जीरो और बनेगी ठीक है और यह आएगा है एक सोल करके अंसर बता सकते हैं यह तो आप इसे 300 माइनस एक कर सकते हो तो calculation को अगर शोट करना चाहो वरना बारा की तो टेबल है यूज कर लो multiply कर तो बारा का टेबल सबको आता है तो बारा को अगर मैं यहां पर जीरो आएगा बारा निम्मा अगर मैं करूँगा तो मेरे पास value बचेगी है यहां पर 108 एक सो अठारा ग्यारा क्यारी फोरवड बारा दूनी चोबिस और ग्यारा पैंतिस इस में से 3600 इसका सम कर दूंगा तो यह मेरे पास आजाएगा चोधा जाएगा लेकिन चाहें तो हम इस बेवेशन से कर सकते हैं कोई ब्रॉब्लम नहीं तो एक पर डेवेशन से आपको करके दिखाता हूं लेकिन वह एक अच्छा एक्जामपल सेट नहीं होगा आप लोग के लिए आपको लाइगा डेविएशन से मुश्किल हो जाते हैं जबकि ऐसा नहीं है तो अगर मैं डेविएशन से करता तो कैसे करता मैंने मिटा दिया फिला यहां फिर रखते हैं यहां पर नेक्स्ट पेश्पे करता हूं कि मेरे पास 60 अगर मैं उनका एवरेज देखता हूं तो यह 29900 दिखा रहा है पिर मेरे पास दो इंप लोई जिनका आवरेज नब्य हजार है आठ इंप लोई जिनका एवरेज हमें दे रखता है 30,000 और यहां पर मेरे पास क्या होगा बचेवे 50 इंप्लोई जिनका एवरेज हमने माल लिया एक साथ है डेविएशन की खास बात होती है कि सम उफ डेविएशन मेरे पास अगर दो वैल्यूज दे रख्यों क्योंकि मैं पता है दिस इंटू दिस और इन सब का समक्रों तो सेम वैल्यू आएगी तो मेरे पास संबृफ डेविएशन ब्रूनो जगा हमीशा क्या होता है सेम होता है क्या मैंने बोला सब्रू जगा मेरे पास क्या होका सेम क्या क्यों स्सू Сп nodig while youfaktor इन्स ऐहां पर देखता हूं मैंने कहा मैं तो 3900 12 तो मैं average को कुछ भी मान सकता हूं, एक ऐज़िवम्ड मीन को मैं 30,000 माननु आगर मैं 30,000 राखा तो आप कहोगे यहां पर मेरे पास जो average होगा, निकलके आएगा, आप कहोगे एज़िंग मीन अगर इतना है तो average होता है मेरे पास प्लस यहाँ पर सम ओफ मीन ओफ डैविएशन्स सम ओफ डैविएशन्स डिवाइड़ बाई कि नंबर ओफ अब्जर्वेशन्स या फिर मैं से बोल सकता था तो मीन ओफ दी अगर मैं इस साइड करता तो इस साइड भी कह सकता था मेरा जो एवरेशन डिवाइड़ अगर मैंने अगर सम भी दोनों साइड सेम होगा यहां पर आवरेज यह यहां पर नंबर वेल्वेल इंट्य तो मैं मेरे पास तो मैं क्या कर सकता हूं मैं यह कह सकता था यहां पर किस रख दोनों जगह अगर मेरे पास यह क्या कहते हैं, average same है, तो मैं assumed mean दोनों जगा अगर same रख लों, तो यहां से यह कट जाएगा मेरा, number of values भी दोनों जगा 60-60 हैं, यह कट जाएगा, तो sum of deviations दोनों जगा मेरा क्या होगा, same होगा, तो assumed mean को ध्यां से देखना क्या कर रहा हूँ, मैं assumed mean को मान लेते हैं, हम 30,000 अगर assumed mean 30,000 मान लिया, तो यहां पर deviation कितना है, क्या यह 30,000 से मेरा कितना कम है, 100 कम है, तो minus का 100 deviation होगा, यह वाली value 30,000 से 60,000 जाता है, तो deviation होगा, 60,000 का, यह वाली value 30,000 से 35,000 जाता है, तो 55,000 का deviation होगा, ध्यां से समझना, जो मैंने assumed mean वाना है, इस वाली value में से वो assumed mean को तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा यहां पर जो deviation होगा वो कितने का होगा आप क्योंगे x में से घटाना पड़ेगा मझे किसे 30,000 अब इसे solve करेंगे तो sum of deviation को दोनों जगा equal करेंगे यह 60 into minus 100 करूँगा तो मेरे पास value कितने ही minus 6,000 यह किस के बराबर होगा 2 into 60,000 एक लाग 20,000 के बराबर होगा यहां पर 8 into 35 करूँगा तो 35 into 8 70,282,000 और यहां पर अगर मैं solve करूँगा प्लस 50 और यह मेरे पास x-30,000 वही चीज है मेरे पास कुछ नहीं करना 50 से आप काटना चाहों तो 50 से सारी values को काट सकते हो यह वाली values तो मेरे पास 50 से काटती बन जा दो 0 रह जाएंगी यहां पर यहां पर दो 0 हटेंगी और 28 दो नहीं 56 और यहां पर मेरे पास पचेगा प्लस x-32 अगर मैं चुब्स सोब्सक्राइब यह मेरे पास एट वन टू जीरो बनेगा माइनस का और यहां पर यहां पर यह तीस हजार रहे गए कंसेप्ट के लिए बहुत काम की जिए बहुत जगहां हम यूज करते हैं और डेवीचिन यूटिन यह सभी वैल्यू पर लगाएं चा तो यहां पर डेवीचिन सभी वैल्यू पर लगा के कुछ ही वैल्यू पर लगा सकता था अभी मैंने यह देवीचिन सभी वैल्यू पर लगाया तो कुस्चिन का अंसरी आया मैं कह सकता था यहां पर यह दस वैल्यू पर डेवीचिन लगांगा पचास वैल्यू पर डेवी जीरो जीरो यह वाल है वाली वेल्यू भी इनका ऐवरेज भी 29900 मान सकते हैं क्योंकि सब्साइट वेल्यू ना था दो पार्ट में स्प्लिट कर दिया दो वेल्यू है 8 वेल्यू जो डो वेल्यू का एवरेज कितना सा मेरे पास कि गलती से विंडो बंद हो गई थी यार एक सेकंड लॉस कि यहां पे थे हम ठीक है कि दो वैल्यूज का एवरेज हमें दे रखा था कितना नब्य हजार और आठ वैल्यूज का एवरेज हमें कितना दे रखा था पैंसट हजार और पचास वैल्यू इनका एवरेज हमें नहीं पता तो यह मैंने मान लिया एक से अब देवियेशन लगाता हूं मैं मैं क्या करूं का पार्शिल डेवियेशन लगाँगा जितनी लिया किसे अगर टीस रखा पर 3,000 तोकिसे कि यहां पर ग्राट फे दीशिण होिन के लिए कुछाइवेर कि अकरव यहां पर निकलके आएगा तो कि यहां पर और यहां पर रापर गडिय सब्सक्राइब केर इन-ने लगा तो प्लस पचास इंटू में 29900 और यहां पर मेरे पास आएगा 58 अगर आप इसे भी सोल्व कर लोगे ना आपका अंसर सेम यह आने वाला मैं क्या करता हूं यहां पर निकाला थो मैंने पूरा यहां पर करा नहीं यहां पर इस पर और यहां पर तो मेरे पास एकजक्ट रखा था नो तो यहां पर मैंने कुछ deviation लगाया पस इन 10 वैल्यू पर deviation लगाया तो sum कितना आएगा sum of deviation यहां पाएगा मेरे पास 10 इंटू में माइनस सो माइनस का 1000 बनेगा यह यह यूज करना है तो सम इसे यूज करेंगे 50 इंटू में 29900 यह मैंने 2 पर 60,000 तो यह एक लाग 20,000 आएगा यह मेरे पास अभी सोल्व करा था यह आया था मेरे पास 280,000 प्लस में मैं लिख रहा हूं 50x देखते हैं x की value निकलती है ने निकलती है अगर मैं यहां से 50 से काट दू कट जाएगा यहां पर 2-0 हटेंगी 2 से गुना हो जाएगा यहां पर यहां पर मेरे पास 2-0 हटेंगी 2 से गुना हो जाएगा तो यह बचेगा माइनस बीस यह बचेगा मेरे पास 29900 अब देखो क्या वही अंसर आ रहा है मेरा यह मेरे मेरे पास 29900 है इसमें से यह 8000 को हटाऊंगा तो 21900 होगा और उसमें से 20 को हटा दूँगा तो की वैल्यू आजाएगी मेरे पास 2-1 अबहुत इंट्रेस्टिंग कंसेप्ट मैंने आपको समझाया है यहां पर कि डेवेशन हम पार्शियल भी लगा सकते हैं फुल डेवेशन लगाने की जुरूत नहीं है तो मैंने कुछ वैल्यू पर डेवेशन लगाया अपनों बस यह शर्त है कि दोनों साइड मेरा एवरेज सेम होना चाहिए क्योंकि टोटल एवरेज सेम है दोनों साइड तो हमने लगा दिया और जो जितनी वैल्यूज पर यहां पर डेवीशन लगाना पड़े अब आगे भड़ते हैं अब कोश्चन धीरे-धीरे हमारे लिए इंटरस्ट यह गुरूप को जॉइन करते हैं तो जो एवरेज हाइड होती है मेरे पास पूरे गुरूप की वह 0.8 से इंक्रीज कर जाती है हमें बताना है नंबर ओफ श्टुडेंट्स इनीशली कितने थे गुरूप के अंदर इसे हम दो तरीके से कर सकते हैं या तो हम एलिगेशन का मेरे पास कुछ स्टुडेंट्स है जिनका अवरेज है 156 तो मैं माल लेता हूं मेरे पास यह पर फाइवरेज 156 ट्रेक नए पांच इंका एवरेज कितना आया इनका अवरेज हैट देरकिती मुझे Αज तो टोटल स्टुडेंट्स है अब कितने तो मैं कह सकत हूँ पहले हमेरे पास 156 मेरे पास 0.8 से हमें बताना नमबर स्टुटेंट्स कितने थे निशली एंड की वेल्यू बताने हैं तो हम सुल करने के लिए अगर डिवीशन से करते हैं तो मैं माल लेता हूं जो मेरे पास एवरेज वैल्यू है इसे इस से फायदा क्या होगा यह एन दीन को माल लिए 156 तो डिवीशन कितने अगा आएगा यहां पर बिवीशन प्लस पॉर का 4 जादा है यहां पर डिवीशन कितने सबसे खास बात क्या है कि इसमें number of values कितनी भी देते हैं यहां पर 5 जोड़े 10 घटा देते हैं फिर 15 जोड़ देते हैं कुछ भी कर ले कुछ लोग इसे करते हैं अब बात करें बहुंज कुछ नहीं है अज पढ़ाने के मूर में मैं ने कहा अगर मेरे पास दो वेल्यूज की बात करूँ वेटिड एवरेज होता है एवन-एवन-वन-प्लस-a2-n2-दिवाइड़वाइड़ए-वन-प्लस-n2 ठीक है यही होता है अगर मैं क्रोस् multiply करतूं मैं कहूंगा aw n1 plus aw n2 यह बराबर हो जाएगा a1 n1 plus a2 n2 के अगर मैं क्या कर लूँ यहाँ पर n1 को common ले लूँ इधर तो यह मेरे पास क्या जाएगा n1 common हुआ तो यह बचेगा aw minus n1 और अगर मैं यहाँ पर n2 को common ले लूँ तो यह बचेगा a2 minus aw और यहाँ पर मेरे पास जो value आएगी n1 divided by n2 यह हो जायागा a2 minus aw divided by aw minus यही मेरा एलिगेशन का कंसेट क्या आता है जनरली हम नमबर का रिश्यो निकालने के लिए लेकिन के लिए कहां यह होता है जब हमारे पास दो वैल्यू जो के दो तंप्स हो दो रखेंगे दो है उनका आवरेज निकालना हो अब हम इसे यूज कैसे करते हैं आप कहते हो सर मेरे पास एन वन इस्टुडेंट्स है एन टुडेंट्स है टीक है एटू और अगर मैं टोटल इस प्रिंट्स की बात करूं तो उनका एवरेज होगा मेरे पास यह डब्लू तो मैं कहाता है यहां प्रिय्टा यहां है 504 यहां है जो इन का इंटा रिशना आट यहीं सकता है वहां वहाँ में Average में क्या होता है Sum upon number of observation तो यहां पर हम Sum क्क्या करते है Average ये यहां पर रिखते है जो बльक्षाषन का रेशियो के मिलता है जो पिछला कुश्चिन था अब ये से एक बार पता देता हूं मेरे पास क्या था ँनस्ट्टेस्टक अनुके इपरेज त compliance 2003 अरुक और व इनका एवरेज आया है मेरे पास 0.8 से मेरी एवरेज वैल्यू बढ़ गई एलिगेशन लगाऊंगा तो मैं बड़े में से छोटे को घटाऊंगा इसमें से इसे घटाया तो आप कहोगे सर 56 काटता तो 4 4 में से 0.8 को घटाया 3.2 आएगा अगर मैं क्या करता हूँ इस वाली value में से इसे घटाता हूँ तो यह वाली value आएगी मेरे पास 0.8 ratio निकाल लूँगा तो value कितनी आएगी 0.8 से 3.2 को काटूँगा तो 1 ratio 4 एक रइशियो किसके बराबर 5 के बराबर तो मैं कहोंगा एड किसके बराबर ओगा 5 से गुणा करना पड़ा तो चार को पांस से घुना करऊंगा तो यह वाली वेल्यू हो जाएगी मेरे पास 20 यह हमारा यह हमारा एक रखकेशन लिए क्लास को जोइन करता है तो चार स्टूटेंट पहले इस स्ट्रेंट को ऑ्यची नोगाल रखता है इश्कितनीगे इसकी वजे से क्या होगा फिजी में करें तो अच्छी को करेंगे तो जो नया आवरेज आएगा मेरे पास N प्लस 4 इस्टुरेंट्स का वो कितना हो जाएगा पहले आवरेज ता 55.5 और इसमें जुड़ जाएगा मेरा 3.6 अगर मैं इसमें से इसे घटाओंगा तो मेरे पास वैल्यू कितनी बचेगी आप कोगे सर अगर मैं इसे घटाता तो साड़े 4 बसता साड़े 4 में से अगर 36.36 को और भटा दया 4.5 में से 0.36 को गटाया तो यहां पर मेरे पास 4 बचेगा यहां एक और यहां पर बचेगा 4.1 यही वैल्यू आएगी सोल करके अपना अंसर बता देते हैं हमारे पास वैल्यू क्या बच रहे हैं पॉइंट से पॉइंट हट जाएगा 36 के टेबल में यह आता है गया दारेक्ट तो कटता हुआ नहीं दिख रहा चलो कोई बात नहीं नो से कट रहा है यह चार आएगा और यहां पर अगर नो से काटूंगा तो नो चोग 36 54 जा ठीक है 46 अब हमारे पास लिश्यो नंबर श्ट्रेट्स का आगया पहले अगर 46 तो आप चार रिश्यों और यहां पर भी देरख है यह चार रिश्यों है ने चार नए श्ट्रेट्स योड़े तो पहले नंबर श्ट्रेट्स कितने रहे होंगे इंट्टू वन और इंट्टू यह आएगा मेरे पास 46 कि इसे आप डेविश्यों से खुद ट्राए करना या आपको हूंवर वाला पार्ट है दो वैल्यूज है इसलिए लगा पार हूं यहां पर होता कि मेरे पास क्या है एनी स्टुडेंट्स हैं उनका एवरेज 55.5 है चार इस जोड़े इनका वेट इतना पांच स्टुटेंट चले गए छोड़के उनका एवरेज वेट इतना तो उसकेस में एलिगेशन नहीं लग पाता फिर हमें डेविएशन से करना परता है तो डेविएशन कंसेप्ट इज मस्ट है ठीक है कुश्चन में क्याता है मेरे पास जो एवरेज डेली प्रोड़क्शन है न टोईच का एक फैक्टरी के अंदर इंदी मन्त ओफ दिसंबर वो है पांसो बारा कि के फैस्ट ट्वुंटे डेज में प्रोडेक्शन है का फांसो पंधरा और ल्स्ट के फैटीन डेज में जो प्रोडेक्शन वह पांसो 110 ऐवरेज में तो हमें एव्रेज्ट प्रोड़क्शन बताना है 19th वे और बीस वे दिका क्या होगा ऐसीडि किट्रीव से गषयें चन्हें किट्रीव से गरेंगे चीव से करेंगे टोटल मेरे पास दे़ीम में कितने दिन 45 children 31 में से कहता है जो पहले 20 में उनका ऐवरेज कितना है मेरे पास पूरे 31ffic दिन अलग दर रखका है मिझे 512 पहले 20 दिन का एवरेज दे रखा है मैं 515 और अगर मैं लाश्ट के 13 दिन की बात करूं तो एवरेज दे रखा है मिझे कितना पांसो दस कि हमें बताना है जो 19 दिसमबर और 20 दिसमबर का एवरेज था वो कितना था तो अगर मैं बेसिक से करता तो // il आप 1 फानसों बारा एंवरेज है तो 13 इंटू पानसों पारा करता फिर मैं क्या था कि 20 लोगों का एवरेज इतना है तो 2 515 और यहां पर 13 इंटू पानसों दस करता और मेरे पास दो अब पड़ते हैं मुझे तो टू इंटू उनका एवरेज माल लेता मैं इसे अब यहां पर मैं सोल करके अपना अंसर बता सकता हूं यह हो गया बेसिक अब बेसिक से भी करने में कोई दिक्कत निया इस कुश्चिन को तो क्योंकि यूनिट डिजिट सबकी डिफ्रेंट है डिरेक् यहां पर यहां पर है 2X और यहां पर मेरे पास यह 0 था तो 10 मान सकते हैं 10-2 करूंगा तो यूनिट डिजिट बढ़ीं मेरे पास 8 अब यूनिट डिजिट जब 8 है उसे में 2 से भी भाजित करूंगा तो दो चीज आ सकती है या तो मेरे पास 18 होता दो से बात करता क्योंकि तो नहीं ना सकता है। वरन्기 इसके खेऊफर कोई एबन वैल्यू होती। से जिरो एड होता या टाई होता इससे दो से बाजित करता तो यहाँ फोर आता यहां पर आता यहां यहीत हैकि त्än क्यार कहते हैं नो या फिर एए कि चार option में 7 करा Put प्रोप्लम नहीं है अब इसी को एक बाद डेविशन से समझते हैं इसे क्या होगा है पिर लोजिकली भी सोचेंगे कि क्या कर सकते हैं अगर दो संख्या है जो रिपीट हो रही है में इधर बी जोड़ देता तो इनका वरें मैं माल लेता हूं है यहां पर भढते हैं यहां पर क्तनी संख्या है 20 संख्या है इनका कितना है 120 है अगर मैं करनूं तो आप कहोगे एजुम्ड मीन को क्या माल लेते हैं 512 तो डेवेशन 0 का होगा इहां पे डेवेशन कितक होगा x-512 अब आदे यह देखा यह वाली वैल्यू कितनी जाद है मेरे इस से यहां पे डेवेशन कितने का होगा क्या पलस 3 का होगा सम अवडेवीशन को एकवल कर देंगे 0 इंटी कर तो 0 ही है 2 इंटी ये करूंगा तो 2 इंटी मेरे पास बचेगा x-512 यह मैं लिख सकता हूं 2x- इसे गुना कर दूंगा तो 1024 यह मेरे पास किसके बराबर आएगा 20 इंटी में तीन साथ और यह 26 यहां पर घटा देगा ठीक है बल्कि टू को को मन ले लेता तो जाता से रहता है थोड़ा पीछे आता हूं तो को मन यह हो गया मेरा इस question का अंसर यह हो गया मेरा deviation method लगाया अब मैं deviation method को थोड़ा और simplify करूंगा जब भी आपके पास ऐसा कुछ होना दो values रिपीट कर रही हूं directly सुनना इस चीज़ को अगर मेरे पास कुछ values repeat कर रही है तो मेरे पास answer क्या होगा सुन लो directly आगे से use करना स्ट चीज़ को मैंने कहा दो वैल्योज कर रही थी ठीक है तो जो इन दो values का sum होगा या फिर मैं अगर इनका average मानलो तो 2x मेरा हमेशा किसके बराबर होगा यह वाली वैल्यू मेरे पास बराबर होगी आप इन में से डिवीशन निकालों यहां पर मैंने कहा यह प्लस 3 का डिवीशन है यहां पर माइनस 2 का डिवीशन है कितनी कितनी वैल्यू पर है यहां पर मेरे पास 20 वैल्यू पर था तो मैं मैं एड़ करूँगा नंबर वेल्यूज कितनी है जो रिपीट कर रही थी टू और इंटू में जो सभी वेल्यूज का एवरेज कितना था पांसो बार तो यह मेरा इन दोनों वैल्यूस का क्या होगा संवह यह आपको याद रखना किया बताया मैंने इन दोनों रेट्व्य का समख्या हों जो डो ल Molt कर रही है वह उनका संग तो इंटू में जो मेरा अभरा आश्यव phen है ठीक है अब ऐसा क्यों होता है यह देखते हैं इसके बीशे का लोजिक भी है ऐसा नहीं है कि बिना लोजिक मैंने बस डारेक्ट तरीका बता दिया अगर औरली भी सोचा जा सकता है इस चीज़ को तो वह किस वज़े से जादा जा रहा है क्योंकि हाँ पर जो दो वैल्यू 19 और 20 वैल्यू जो रिपीट कर रहे थी वह एवरेज वैल्यू से थोड़ी से जादा रही होंगी तो हमने इसलिए यह वाला पार्ट को एड़ कर दिया इसलिए हमारा ज्यादा जा रहा है अगर यह इने तो मेरी इना मेरा एंवरेज वैल्यू से थोड़ी से कम होती तो इन वेल्यू वैल्यू जो येंड का के अब यह वाला कॉस्चन देखो सिस्ति का पिवरेट कोश्चन में कहता है मेरे पास अगर मैं ट्वेरिश नमबर को रिमूव कर दूं तो मुझे बताना है रिमेनिंग नंबर का इवरेज 51 बस समझाने और अगले बारा नंबर को रिमूव करते हैं तो हमें बताना है अगर ट्वैल्थ कर दिया तो नहीं आ विच्क्त क्या होगा आप यहां पर कर रही होगी तो इसमें से मिझे एक संक्या घटानी पड़ेगी जिसका आवरेज में माल लेता हूं एकस एकस की वैल्यू फाइंड आउट करनी है डेविशन निकालूंगा तो यहां पर जिरो आएगा यहां पर डेविशन कितने का यहां माइनस दो का डेविशन है यहां पर आइकस माइनस इकः 51 किसके बराबर इसके बराबर और एकस की वैल्यू आजाएगी इक्यावन प्लस 12 क्या यही समझाा अगया डेविशन मेतट से अब डारेक्ट करेगं यहां मैं रहेंक थो श्लिक निकलेंगे है तो बाराे वैल्यू क्या होगा ख्ट ाथ्यों तो मैं 51 एक लिख दूँगा और फिर प्लस डेवेशन निकालेंगे हम बारा वैल्यूज का एवरेज कितना था 49 था ठीक है यहां पर एवरेज कितना दे रखा है 51 दे रखा तो माइनस टू हो गया डेवेशन माइनस टू का आएगा डिरेक्टली देख सकते हैं कितनी अब मैंने इसे पूरा सोल नहीं करा क्योंकि हमसे यह नहीं पूचा भाई है ट्वैल्यू बता दो हमसे पूचा अगर इसे भी घटा दू तो एबरेज क्या होगा अब आप लोजिकली सोचेंगे बेसिक से करना जाएं बेसिक से भी कर सकते हैं पहले बेसिक से सनलो चलो फि संख्या बचेंगी उनका सम कितना होगा 23 संख्याओ का सम इतना है इसमें से यह संख्या घटारों में 51 प्लस बारा तो मेरे पास यह आगया 22 संख्याओ का सम 22 से विभाजित कर दूंगा तो एबरेज आ जाएगा आप देखो कि 23 इंटू 51 है यहाँ पर 1 इंटू 51 लिख सकत होगा अंसर होगा मेरा दो से काट दिया तो यह भाग ग्यारा और यह वाली वैल्यू कितने होगी पॉइंट 0.5 और फिर फॉर 0.54 कुछ होगी और अगर इस वाली वैल्यू में से 51 में से 0.55 मान लो या फिर घटा हूंगा तो मेरे पास अंसर क्या बचेगा क्या यह 50.6 सु इसको समझ लें अभी यह चीज़ आपको समझ आई अब मैं इसी कोस्चन को दूसरे तरीके से फ्रेम करता हूं जो यह वाला तरीका था ना इससे डारेट करते हैं मैं कहता हूं यहाँ पर यहां पर मेरे पास जो अवरेज थी न सभी ड्रेज की वह थी 51 यह वाली वैल्यू एवरेज से कितनी जाला है 12 जाला है जब सभी 33 को मैं एवरेज 51 मैंने माना सारे की सारे मेरे पास 21 1 जाला है तो कही ना कहीं जो यह 12 का का contribute you नалы को मिला हो होगा तब जाके मेरे पास क्या बना होगा अब यह वाली संख्या मैं हटा दूगा तो कुछ फरक नहीं पड़ता लेकिन क्योंकि यह बारा ज्यादा है तो बारा का contribution वापिस लिया जाएगा इन 22 संख्या उसे तो नया आवरेज क्या होगा 51-22 का contribution वापिस बारा का contribution वापिस लिया जाएगा 22 संख्या उसे तो नया आवरेज हो गई है थोड़ा सा सोचना टाइम लगेगा डारेक्टली नहीं कर पाऊगे ऐसे बेसिक से करना चाहो तो बेसिक तो आप समोफ पहले चोधा नंबर का एवरेज 74 लाश्ट के 15 नंबर का एवरेज 64 तो अगर मैं बात करता हूं क्योंकि हां पर 28 नंबर उनका चयों कि यह यह मैं लिक्त बहुंगा पहले 28 नंबर का इवरेजर से 77 तो यहOWगा 17 करेंगे तो यह वाली वेल्यूऊ 77 प्लस यह बनेगा एक 105 एक 101 में से अगर मैं घ्टा दू किसे ह्योड़िस को तो वैल्यू कितनी बचेगी मेरे पास 63 अब कहता है कि 14 नंबर को यह अगर हटा दिया जाए तो नया आवरेज क्या होगा मैं कहूंगा पहले 28 नंबर थे एक नंबर को कम कर रहे हैं तो बचेंगे मेरे पास 27 नंबर ठीक है अगर यह 51 होता तो आवरेज सेम रहा था लेकिन यह 63 जाता था तो यह 63 को कॉंट्रिब्यूट कर रहा होगा बाकि यह कितने नंबर में 27 नंबर में तो वह कॉंट्रिबूइशन वापिस ले लिया जाएगा तो पहला एवरेज कितना था मेरे पास 77 77 माइनस दिस मेरा इस पूरिशन का अंसा है अब यह इतना भी नहीं करना आपको सिर्फ यह याद रखना है मेरे पास अगर कुछ संख्याओं को रीवूर कर रहा हूं मैं तो मेरे पास क्या होता है जो इवरेज होता है वो होता है न्यू एवपरेज और थीप न striving कितना आया what he 365 मेरे पास आपको यह देखना आप भूल जा कितने नंबर हुए तो मैंने कहा यहां पर हम देखेंगे डेविएशन माइनस 3 कितनी संख्याओं पर 14 इंटू में माइनस 3 मेरे पास कितने का आया 15 संख्याओं पर साथ का डेविएशन है साथ इंटू में 15 तो अपर कितनी रिमूव कर यहीं आगे बढ़ते हैं अब यहां पर क्या हो गया मेरे पास दो संख्याओं रिमूव कर रहे हैं एक और अच्छा कुश्च्ण अभी तक एक संख्याओं रिमूवर थी एक रिपीट कर रही तो कैसे करेंगे सेम अप्रोच यूज करेंगे सेम अधसर आएगा कुछ नहीं करना बेसिक से करोगे तो वही चीज है सारे स्टैप्स वही होंगे मेरे पास बेसिक और डायरेक्ट दोनों ही बता देता हूं फिर कंफ्यूज ना हो मेरे पास 22 संख्या है उनका इतना है पहली 12 संख्या हो का ठीक है प्लस आगे बढ़ेंगे डेविशन निकालो कितना आएना पहली 12 संख्या हो में डेविशन मेरे पास अ थ्री पॉइंट वन का प्लस 3.1 का और बात की 12 संख्या हो में मेरे पास माइनस के 2.1 का हूँ तो मैं डिरेक्ट लिख सकता हूँ 12 क्योंकि दोनों जगा सेम है 3.1 माइनस 2.1 तो डेविएशन कितने का है कर टू इंटू 37.5 और प्लस 12 सब्सक्राइब आश्यूंच चोटल मैं इसका जारा गृट्री समों निया सबस्क्राइब जहता है ये वाफिस लिया जाएगा कितनी संख्यां बचेहीं पहले 22 थी दो को बटा रहा हूँ मेरे पास जो न्यू एवरेज होता है वोता है एवरेज ओल्ड प्लस माइनस सोरी समोफ डेविशन डिवाइड़ बाइड़ जो इनिशेल वैल्यू इस थी नन और जितनी वैल्यू को रिमूफ करा तो पहला एवरेज था 37.5 डेविशन का सम निकाला 12 को मन आया था 3.1 माइनस 2.1 डिवाइड़ बाए 20 माइनस डिस इज माइनस आगे भड़ते हैं यह नई टाइप पर आ गए एक और इस टाइप के बहुत कुश्चिन एकजाम में पूछे जाते हैं कि क्याता है मेरे पास 11 संख्याओं का एवरेज कितना है 56 है ठीक है पहली तीन संख्याओं का एवरे है इतना नोवी 10 वी 9 अऄट दस्वा 25 वह तीन जादा है 11 नंबर से तो हमें 9 और 11 9 तो ग्यारा नंबर है, उनका एवरेज है 56, पहले के जो चार संख्या, पहले की तीन संख्या हैं, उनका एवरेज 52 है, और उसके बाद की जो पांच संख्या है, उनका एवरेज है 60, तो पांच और तीन आठ संख्या है, यहाँ पर ग्यारा संख्या है, तो तीन संख्या हैं की दोनों नंबर को गर हम compare कर रहे हैं तो क्या आएगा सम आयगा टू एक्स प्लस थ्री और टू से डिवाइड कर दूँगा तो मुझे करिए और मेरे पास बचीवी तीन वेल्यूज इनका सम करें तो यह आएगा मेरे पास एक्स प्लस थ्री ब्लस एक्स प्लस ब्लस ब्लस टोल करके मैं एक्स की वैल्यू निकाल लूँगा यहां पर पूट कर दूँगा मेरा अंसर आगे खतम अब इसी चीज़ को हम अगर करें तो हम कैसे करेंगे मैंने आपको भी एक छोटा सा बताया था कि मैं डेविशन टोटल वैल्यूज पर लगा सकता हूं या फिर मैं क्या करता हूं तो मैं क्या कर रहा हूं धियान से समझेंगे इस चीज़ को घृविशन तो मैं इसे ब्रेक कर देता हूं क्योंकि आठ संख्या है जो जिनका दे रखा था खता है तो मैं इसे 8 और paghardi सब्सक्राइब कर दो तो मैं क्या कर रहों इन आठ संख्याओं पर डेविशन को अज़ितमाल करूंगा यहां पर 56 एवरेज मान लिया मैंने तो deviation आएगा 0 का यहां पर deviation नहीं लगाना तो directly sum यूज करेंगे यह वाली value कितनी आ जाएगी मेरे पास तीन इंटू 56 यहां पर अगर मैं deviation लगाऊंगा तो मेरे पास deviation कितने का निकल का आएगा 52, 56, 4 कम है तो 3 इंटू में 4 यह deviation आएगा प्लस यहां पर 60 है 4 जादा है तो 4 इंटू में 5 का deviation आएगा और यहां पर क्योंकि sum में मैं कुछ बदलाव करी नहीं रहा और यह तीनों value का sum है ठीक है तो sum यूज करना है मुझे तो 3 x प्लस 4 अगर average करता है यहां पर लिखता तो divided by 3 लिखता फ्री न मल्टिप्लाइ करता तो यह आता तो यहीं आता तो यह सोच सकते हो मेरे पास जो value निकल का आएगी 3 x प्लस 4 कि आप देखोगे यहां पर 3 इंटू 56 यह बराबर हुआ चार को कॉमन ले लेता तो 5 माइनस 3 होता मेरे पास तो बसता 2 तो 4 इंटू 2 प्लस 3 x प्लस 4 अब इस वाले पार्ट को भी आप लास्ट के लिए बचा के रखा करो पूरा सोल मत किया करो क्या यह 3 x प्लस 8 और 4 12 होगा और यह मेरे पास 3 इंटू चार और एक्स की वैल्यू कितनी आजाएगी 56 में 4 गटाऊंगो तो एक्स की वैल्यू बन गी बावन अगर एक्स बावन है तो यहां पर पूट करके अंसर बता देंगे बावन प्लस 3 बाइटू यह अंसर आजाएगा मेरे पास 50 प्लस 1Smichुण अब इसका डाइट कि एक्जाब में और यहां से लिखना यह यह कि बाप सारा काव आपको नहीं हो थो इस टैप्स क्या है जितनी समय लगे देंव के इसुरी मिशंक थी उतनी निकालना है जो वैल्यू जब अब दरेक्टली करेंगे सो कि अगले को है कुश्यन में कहता है मेरे पातस 10 नमबर रहें जिनका आजेतरा सभीन और से तो थोड़ा सा मुश्किल बना दिया तो मेबी थोड़ा में टाइम ज्यादा लग इस कुश्चन को करने में कोई नी फिर भी ट्राइ करते हैं पहले हमने कहा देखो जो नंबर की संख्या अलग से दे रखी हो मत्तब यह वाले नंबर मीसिंग होंगे मेरे पांचवा चटा और साथवे के बारे में बता रहा है पांचवा चटे नंबर में देखो क्या दे रखा है फिफ्ट और शिफ्ट नंबर पांचवा नंबर पिचास परसेंट ज्यादा है चटे नंबर से तो इसे टू एक्स मानलो तो यह थ्री एक्स हो जाएगा पचास परसे यह और कहता है जो हमारा साथ वह भी नंबर है वह आठ कम एаст्वे नंबर से रीटव वो आठ कम होगे तो इस मैं कहा तेसे में कह सकता हुं साथ भान अंबर राट ज्यादा होगा हमसे पुसता असबिव сокढाब इतो निकालों हो मेरे पास 10 नंबर थे जिनका एवरेज था 32.5 फिर 4 नंबर का एवरेज 25.6 था पहले चार लाश्ट के तीन नंबर का एवरेज देर रखा था मेरे पास 38.2 और अगर मैं बात करूं यहां पे बचेवे तीन नंबर बचे मेरे पास उनका सम यहां से निकाल सकते हैं या एवरेज करोगे तो आप एवरेज वैल्यू भी बता सकते हो ठीक है तो मैंने क्या करा था पिछले कुछ्छन में बताया था कि हम इसे स्प्रिट कर देंगे दस को साथ और तीन के अंदर तो साथ में तो यहां पर डेवेशन जीरो का आ जाएगा तीन में निकालूंगा टोटल पर काम करेंगे तीन पर तो मेरे पास बचेगा थ्रे इंटू थर्टी टू पाइवरेज मैंने यह माना है 32.5 तो यह वाली वैल्यू कितनी कम यह जादा है आप क 6.9 तो यह आएगा फॉर इंटू में माइनस का 6.9 डेविएशन सम चार वैल्यूज पर टोटल डेविशन इतने का होगा तीन वैल्यूज पर डेविशन निकालेंगे 38.2 एं 32 पॉइंट यह है फाइब बटाऊंगा डेविशन कि आप 5.7 का आएगा पॉजिटिव में और 3 की वैल्यू निकालेंगे और यहां पर पूट करके अपना अंसर निकालेंगे थोड़ा सा क्यल्कुलेटिव है चलो करते हैं 3 इंटू यह करना है आप लास्ट के लिए भी छोड़ सकते हो लेकिन अगर मैं चेक करूं यहां पर यह तीन से गट रहा है लेकिन यह वाली वैल और यहां पर आएगा प्लस आट और यहां पर वैल्यू आएगी मेरे पास कि एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां पर पुट कर देंगे थ्री इंटू 12.5 प्लस पॉर अंसर कितना आएगा है थेटी सेवन पॉइंट फइव प्लस पॉर डेटिव को अरभे बढ़ते हैं लास्ट को नहीं है हमारी क्लास और वेरी इंटरेस्टिंग कुश्चिन प्रशन में क्या चाहता है करा देता हो लेकिन काफी तो लोग करने पाएंगे और आहो सकता है करें तो बेसिक से करें बहुत लंबा चलने जाये घडबड करतें करने तो में भी दिक्कत ना है इसलिए में करा देता हूँ मेरे पास कि दो सेक्षिन से एऔर भी उसमें 40 students हैं दोनों में 40-40 average दे रखें सेक्षिन ए में इतना है और सेक्षिन बी में इतना है जिसकी वाइज़े से दोनों सेक्षिंट का जो एवरेज वेट है वो इकवल बन जाता है हमें बताना है उन दो स्टुडेंट्स का वेट बचा दो जो सेक्षिंट B से सेक्षिंट A में ट्रांसफर किये हैं ठीक है सेक्षिंट B की बात करूंगा एवरेज वेट 44.2 दे रखा तो 40 स्टुडेंट से 44.2 इनका अब सेक्षिंट ये से हमने क्या करा दो स्टुडेंट्स को निकाल दिया जिनका एवरेज वेट इतना था तो कितने सम मेरा माइनस होगा आपको टू इंटू में मेरे पास 48.75 इतना वेट मेरा क्या हो गया सेक्षिंट बी की बात करूंगा यहां पर जागे जुडेंगे तो इसका सम कितना हो जाएगा सभी स्टुडेंट के वेट का सम 48.75 इर हो जाए अब आगे कहते हैं हमारे पाft 2 श्टुडेंट बी से घटाए डाले nowhere और उन दो से हमें अवेरेज का सम कितना है question में कहता है जो average weight है ना दोनों sections का बराबर बन जाता है तो अब total number of students से divide करना पड़ेगा यह sum है average निकालने के लिए total students से divide करेंगे पहले 40 ते 2 निकले 2 आ गए तो total कितने student बचे 40-2 प्लस-2 ऐसे ही हां की बात करता हूं 40 students से 2 जुड़े और 2 छोड़ गे चले है तो यहां पर इतने students है अब average निकल गया दोनों का वह बराबर दे रखाए तो यह बराबर करती है क्या मेरे पास यह भी 40 आएगा और यह भी 40 आएगा कट जाएगा average था अगर मैं सम की बात करता हूं आप यहां पर देखो 40 students है average weight इतना 40 students है average weight इतना तो अगर मैं 40 को को मल ले लेता तो मेरे पास value यहां पर क्या बसती क्या यह 45.5 माइनस 44.2 करता मैं तो value आ जाती मेरे पास 1.3 यहां पर यह 2 x 48.75 है यहां पर भी 2 x 48.75 है इधर जागे जूट जाएगा क्या यह 4 x 48.75 हुगा और यह 2 x से माइनस का यहां पर इधर आ जाएगा यह इधर आ जाएगा तो क्या यह मेरे पास प्लस का 4 x बन जाएगा ड़न एक्स की value बताने फॉर सब जगे को मन आ रहे काट दो यह 13 बन जाएगा 10 x 1.13 और x की value कितनी हो जाएगी इसमें से घटा देंगे तो यह आ जागा 13 घटा इसमें से तो यह value आएगी मेरे पास आपको समझ आया होगा मजा आया होगा सेशन में आपको बेसिक से नहीं पढ़ाया था टाइम पर अगर कर लिए परसेंटेज चैप्टर करवार का परसेंटेज तो पूरा करवाया था तस सेशन से अगर मैं रेशियो चैप्टर की बात कर दो से बाके उसके में करा दिया तो maximum चीज़ें आपकी कवर हो जाएगा और यहां पर एवरेज चैप्टर भी एक तरह से मैंने पूरा के और से मल्टिपल टाइम से वाइज करें क्लास का टाइम कब होगा कैसे क्लास उसकी इंफरमेशन आपको मिलेगी तो इस वीडियो में आप से लेता हूं बाई-बाई-बाई-वरेबन टेक यह नाइस डे एंड जाहें झाल